आज हम बात करने वाले हैं, मेरे पास एक सी बी टी टू का मेरा खुद का PAPER है प्रीवियस ईयर। आज हम इसको पूरा सॉल्व करने वाले हैं, पूरा सॉल्व करेंगे हर क्वेश्चन को, चाहे वो मैथ का हो, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे जीएस हो, चाहे साइंस हो, पूरा करने की कोशिश करूँगा। मैं अपना खुद का आपके लिए PAPER लेके आया हूँ, आपको इससे आइडिया होगा मैथ के क्वेश्चन लेवल का, रीजनिंग का, खासकर मैथ और रीजनिंग आपका इतना डाउट है, आपको इससे एक आइडिया मिल जाएगा कि सी बी टी टू में क्या लेवल रहता है। जो सी बी टी वन और C B T two level same रहने वाला है मैथ रीजनिंग का। तो चलिए देखते हैं PAPER को। देखिए पार्ट ए होता है, आप सब जानते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया है, दस हज़ार की राशि दो वर्ष में ग्यारह हज़ार चार सौ उनचास हो जाती है, जबकि ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवत चक्रवृद्धि ब्याज किया जा रहा है, प्रतिवर्ष ब्याज दर कितनी है? मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट हमसे सी आई पूछा गया है। अब इसमें निकालेंगे कैसे, देखिए बहुत सारे स्टूडेंट अलग अलग मेथड से पढ़ते हैं, रेशियो मेथड से इसको पढ़ेंगे हम। देखिए दस हज़ार दिया है और इधर वो हो जा रहा है ग्यारह हज़ार चार सौ उनचास रुपये। आप देखिए तो क्या है, इसको आप जानते हैं, ये रेशियो से पढ़ेंगे या अंडर रूट से देखिए तो ये सौ का है और यह एक सौ सात का है। रेशियो में यह काटने के बाद इतना आ जाएगा। अब मतलब सौ से सात हो रहा है, मतलब कि सात बढ़ रहा है कितने पर, हंड्रेड पर। आप सब जानते हैं, पढ़े होंगे मैथ में, तो ये सात परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज दर आ जाएगी। दो वर्ष में आप सीधा रेशियो के जरिए निकाल सकते हैं। अब अगला, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार फसल पर आधारित है? तो आप सब जानते हैं तीज, हरियाली तीज होती है, लेकिन फसल से रिलेटेड नहीं है। जन्माष्टमी भी नहीं है, दीपावली भी नहीं है। एकमात्र ओणम त्यौहार होता है जो फसल से रिलेटेड त्यौहार होता है और मनाया जाता है। निम्नलिखित में से हमें और छांटना है इसमें, तो देखिए आप देख पा रहे हैं रीजनिंग का क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं और बहुत ही ईजी होते हैं। इसमें आप एक चीज़ देखिए, ट्रायंगल आपको कितने दिए गए हैं, एक दो तीन चार पाँच, इसमें पाँच ट्रायंगल और दो आपको सर्किल और एक ये रेक्टेंगल दिया गया है। पांच ट्रायंगल, दो सर्कल, एक रेक्टेंगल दिया गया है। सब में आपको यही देखना है क्या डिफरेंट हो सकता है। इसमें भी तीन ट्रायंगल, पांच ट्रायंगल, दो और ये, लेकिन इसमें देखिए आपको दो चार ही ट्रायंगल दिए गए हैं, तो आपको ये ऑड है क्योंकि सब में जो चित्रों में ट्रायंगल और रेक्टेंगल है वो अलग-अलग है, इसमें अलग है, तो ये ऑड हो गया इसलिए। देखिए एक ऑब्जेक्ट है जिसका वेट पृथ्वी पर एक्स है, मतलब अर्थ पे इसका वेट एक्स है, तो मून पे उसको ले जाएंगे तो आप सब जानते हैं मून पे उसका वेट क्या हो जाता है, वन बाई सिक्स हो जाता है। मतलब आप यहाँ पर साठ किलो के हैं पृथ्वी पर, तो चंद्रमा पे जाके आप दस किलो के हो जाएंगे। ये उसका अंदर ग्रेविटी की वजह से भी होता है, क्योंकि वेट आप जानते हैं वेट बराबर होता है एम जी, तो उसकी ग्रेविटी अलग है, उसी की वजह से होता है, लेस हो जाएगा पृथ्वी से, तो इसका आंसर होगा लेस देन एक्स, एक्स बट्टे छः होगा आपका।
अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए मैथ का क्वेश्चन है, इसमें बोला है पाइप ए और बी एक टैंक को बारह और सोलह मिनट में भर सकते हैं, तो इसको आपको कर लेना है उसी हिसाब से। ए एक तो ए पाइप और एक बी पाइप, ए और बी एक टैंक को बारह में, यह बारह में और यह सोलह में भर रहा है, और चार मिनट के लिए और बी दोनों चालू किए जाते हैं, तो इसका टोटल वर्क आप निकाल सकते हैं, अड़तालीस हो जाएगा, बारह चक अड़तालीस और सोलह तीन अड़तालीस। देखिए मैं नहीं जानता आप किस मेथड से करते हैं, लेकिन इस मेथड से करेंगे रेशियो वाले से बहुत ही ईजी सवाल हो जाते हैं। तो टोटल वर्क हम मान लेते हैं फोर्टी एट। उसके बाद में देखिए ए और बी दोनों चालू किए जाते हैं और फिर ए को बंद कर दिया जाता है, लेकिन चार मिनट तक दोनों, एक मिनट में यह काम कितना कर रहे हैं, सात काम, और चार मिनट में कर देंगे यह कितना काम कर देंगे, अट्ठाईस काम कर देंगे। अड़तालीस में से अट्ठाईस काम कर देंगे तो बचेगा हमारा बीस काम। अड़तालीस में से हम अट्ठाईस घटाएंगे तो बचेगा बीस काम। अब यह बीस काम क्या है, देखिए ए को बंद कर दिया जाता है, मतलब अब यह काम नहीं करेगा, अब काम करेगा बी, बी काम करेगा, बचा हुआ जो बीस है इसको कितने में भर पाएगा, बट्टे तीन कर देंगे, जितने में भर पाएगा। बीस काम को एक बार में तीन करता है तो इतने समय में कर पाएगा। ये आप हो गया इसका आंसर। तो इस प्रकार आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए लेवल इतना टफ नहीं है, आप देख पा रहे हैं जैसा कि ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, वह विकल्प चुनना है जो दूसरे से रिलेटेड है। लंबा का छोटा, विलोम शब्द एक तरह का है, लंबा का छोटा, खुश का दुखी, ये सब हो ही जाएगा आपसे। एक पुस्तक ज़रूर पूछी जाती है ALP के एग्ज़ाम में, पिछली बार ऐसा ही हुआ था, हर शिफ्ट में आपसे एक बुक का नाम, बुक या ऑथर का नाम बहुत ज़्यादा पूछा गया था, तो इसमें भी वही पूछा गया है। आर के नारायण अपनी किस किताब के लिए प्रसिद्ध हैं? तो अब आर के नारायण जी ने मालगुडी डेज पुस्तक लिखी है, जिस पर एक नाटक भी बना है जो यूट्यूब पर भी मौजूद है, तो उन्होंने लिखी है मालगुडी डेज। अब देखिए आपसे ये क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या है, ये आपको किस प्रकार से क्वेश्चन करना है। देखिए प्लस का माइनस दर्शाया गया है, माइनस का प्लस दर्शाया गया है, मल्टीप्लाई का डिवाइड दर्शाया गया है। इस प्रकार के क्वेश्चन को सबसे पहले आप संख्या लिख लीजिए नाइन थ्री सिक्स टू। अब इसमें क्या है, देखिए मल्टीप्लाई को क्या दर्शाया है देख लीजिए, मल्टीप्लाई को डिवाइड दर्शाया है तो मतलब यहाँ डिवाइड हो जाएगा। अब उसके बाद प्लस को दर्शाया गया है मल्टीप्लाई, उसके बाद में डिवाइड को दर्शाया गया है माइनस। तो ये क्वेश्चन आप यहाँ से कर पाएंगे। पहले डिवाइड करते हैं, बॉडमास का नियम आप सब जानते हैं, बॉडमास होता है, बॉडमास में पहले ब्रैकेट खोलते हैं, फिर उसके बाद डिवाइड करते हैं, मल्टीप्लाई ऐड, फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये सब आप जानते होंगे। उसके बाद में क्या करना है, इसको करेंगे three into six minus two, मतलब ये आ जाएगा सिक्सटीन आपका आंसर। तो मेरा मकसद आपको एक क्वेश्चन दिखाना है कि एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, देख लीजिए आप यहीं से नॉर्मली हो जाएंगे।
Value of greater value of material of dash of a material the more rapidly it will conduct heat. जितनी ज़्यादा थर्मल कंडक्टिविटी होगी उतनी ही ज़्यादा हीट ट्रांसफ़र करता है। यह डायरेक्ट आपसे फार्मूला होता है, वह पूछा गया है। हीट एंड ट्रांसफ़र का है, ये बेसिक साइंस का क्वेश्चन है। देखिए, एक कूट भाषा में दो सौ पचानवे का अर्थ है वाटर इज लिक्विड, 549 का अर्थ है ऑयल इज लिक्विड। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको कैसे करना है, इसमें आपको कॉमन डिजिट ढूंढनी है। कॉमन डिजिट कैसे ढूंढेंगे मैं आपको दिखा दूं। तो देखिए 295 इधर भी है, 549 इधर भी है, मतलब इन दोनों में 5 कॉमन है। और इन दोनों में ये क्या कॉमन है इसमें देखिए, water is liquid, oil is liquid, मतलब इज और लिक्विड दोनों ही कॉमन है। और क्या कॉमन है, 5 कॉमन है और 9 कॉमन है। या तो 5 इसका हो सकता है या 9 किसी का। तो इसको छोड़ दीजिए, अगले उसकी तरफ जाइए। इसमें क्या गया है, 824 है और इधर 549 है, मतलब 4 ही इन दोनों में कॉमन है, आप जैसा देख पा रहे हैं। तो आपको क्या करना है, इसमें 4 का एक ही कॉमन है, तो वर्ड कौन सा कॉमन है, oil is liquid, oil on water, तो मतलब ऑयल का हो गया 4, ये तो आप कंफर्म हो गए। और उसके बाद में लिक्विड का जो था वो 9 था, जो हम देखे थे एक का होगा, हमको पता चल गया, तो लिक्विड का भी हमें पता चल गया। अब इसमें हमसे पूछा है ऑन के लिए क्या यूज करेंगे, तो आप सब देख लीजिए, वाटर इसमें 2 है, 2 इसमें भी है, तो मतलब मान लीजिए आप वाटर के लिए 2 हो गया, वाटर के लिए 2 हो गया, और ऑन के लिए क्या हो जाएगा, ऑन के लिए हो जाएगा 8, जो कि इसी में है, तो इसका हो जाएगा ऑन के लिए 8। इस प्रकार आपको करना है, प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत ही ईजी हो जाएगा। ये लोड और एफर्ट से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, बेसिक साइंस का क्वेश्चन है, एफर्ट और लोड का। उसके बाद में मैथ का एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, एक सिस्टम को एम और एन दोनों मिलकर भर सकते हैं, मिनट में भर सकते हैं। देखिए इसमें संख्या का अभाव है, कितना मिनट दिया है, क्वेश्चन हिंदी में ट्रांसलेट किया था तो इसलिए इसमें क्वेश्चन अधूरा हो गया हिंदी में। इसको ये सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन देखते हैं हम। सीटिंग अरेंजमेंट में देखिए, I J K L are sitting in a row, मतलब एक रो है उसमें आई जे के एल सब लोग बैठे हुए हैं। तो इसमें क्या है, L and I are sitting next to each other, मतलब एल और आई एक दूसरे के पास में बैठे हुए हैं। And I and K are at the ends, मतलब इतना कन्फर्म हो गया, यहाँ पर या तो के यहाँ पर होगा या आई यहाँ पर होगा, या के यहाँ पर होगा या आई यहाँ पर होगा। तो ये आपको दोनों एंड्स में है। उसके बाद में क्या पूछा गया है, L and I are sitting to नीचे ईच अदर, मतलब एल और आई, या तो एल और आई एक दूसरे के पास कैसे बैठ सकते हैं, इसके हिसाब से एल यहाँ हो सकता है या इसके हिसाब से एल यहाँ हो सकता है। बाकी का बचा क्या, आई हो गया हमारा, के हो गया, तो जे जो बचा वो यहाँ रहेगा, क्योंकि जे इधर भी यहीं रहेगा, इधर भी। या तो यह हो सकता है I L J के या I L J के इधर से हो सकता है। Who is sitting next to J, मतलब जे से नेक्स्ट कौन है। तो इसमें देखिए एल और के इस वाले अंतर में भी हम दोनों इसके पास में हैं, और इसके में बात की जाए जे के में तो के और एल इसके में भी हैं। तो आपको आंसर देखिए के एंड एल दिया गया है। तो आपको इस प्रकार से इसका, अगर ये पूछता राइट लेफ्ट बड़ा क्वेश्चन करके भी इसको घुमाया जा सकता था, उसमें ये काउंटर हो सकता था कोई एक, तो इसमें सीधा हमारा क्वेश्चन हो गया है, ऐसे करना है। ये लोड और एफर्ट का साइंस का क्वेश्चन है। ये मैंने साइंस के क्वेश्चन अलग से डिस्कस किए हैं, तो मैं उन पर ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, मैथ रीजनिंग पर करूँगा। दस दिन में एक काम दो बट्टे पाँच हिस्सा कर देता है। ये है जो एक काम का दो बट्टे पाँच हिस्सा दस दिन में कर सकता है, मतलब दस दिन में एक, एक कोई काम है उसका दो बट्टे पाँच कर सकता है, मतलब काम कोई भी होगा उसका दो बट्टे पाँच कर सकता है, मतलब कि दस दिन में कर रहा है वो दो बट्टे पाँच हिस्सा, कोई भी काम हो सकता है, दो को कर रहा है वो दस दिन में, तो एक को करेगा पाँच दिन में, और टोटल काम ये है, तो टोटल काम कितना हो जाएगा पच्चीस, आप सब जानते हैं। मतलब टोटल काम मान के चलिए, देखिए बता दूँ मैं आपको, दो बट्टे पाँच में से मतलब टोटल काम पाँच है, उसमें से दो वो कर रहा है कितने दिन में, दस दिन में, तो एक दिन में कितना करेगा पाँच, जानते हैं। टोटल हमने ये माना था पाँच, एक बराबर पाँच के, पाँच बराबर पच्चीस के। आपको रेशियो से बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, हो जाएगा। बी दस दिन में उस काम को एक बट्टे दो हिस्सा पूरा करता है। अब बी उसी काम का एक बट्टे दो, मतलब टोटल दो काम है, एक को दस में कर रहा है तो एक को दस में कर रहा है, दो टोटल काम बीस हो गया, बीस काम। अब आपको ए का और बी का काम पता चल गया, ए को पच्चीस में था और बी को था बीस में, तो उन्हें पाँच दिन मिलकर काम किया, जिसके बाद ए ने काम छोड़ दिया। पाँच दिन तक तो करेंगे, अभी टोटल काम देख लेते हैं, सौ काम टोटल हो गया, पच्चीस चक सौ, बीस पंजे सौ, मतलब एक दिन में वो नौ काम कर रहे हैं और पाँच दिन तक मिल के काम किए तो पैंतालीस काम वो कर चुके हैं दोनों, पैंतालीस दिन पैंतालीस काम कर चुके हैं, बचा है पच फिफ्टी फाइव काम। बी शेष काम को कितने दिन में करेगा, बी एक दिन में पाँच करता है, शेष काम पचपन बचा है तो कितने में करेगा, ग्यारह दिन में करेगा। देखिए कितना इजी क्वेश्चन है ये, आपको बस थोड़ा सा रेशियो के जरिए कितना इजी हो गया ये क्वेश्चन। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको इस प्रकार से करना है दोस्तों। अभी थोड़ा सा आगे चला गया यह, ये था सोलहवां क्वेश्चन। देखिए सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं। एक पतलून खरीदने में दो हज़ार खर्च होते हैं, खर्च हुए पैसे शशि के पास के कुल पैसे का दो बट्टे पाँच भाग है। आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना है एक बार, मतलब दो हज़ार उसने टोटल खर्च किया, उसमें से जो खर्च किया वो दो बट्टे पाँच भाग है। मान लीजिए उसके पास पाँच रुपये थे, उसमें से उसने दो खर्च कर दिए, तो दो जो खर्च किए इसमें, लेकिन हमने रेशियो में माना है दो है, लेकिन दो बराबर कितने के, दो हज़ार खर्च किए हैं, तो एक बराबर हो जाएगा एक हज़ार के और पाँच बराबर हो जाएगा पाँच हज़ार के। तो मतलब उसके पास टोटल पाँच हज़ार रुपये थे। इतना बड़ा क्वेश्चन है ये, आप इसको वर्बली भी कर सकते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो। और यह भी देखिए स्पेसिफिक ग्रेविटी का क्वेश्चन है, इसमें जो भी लेस देन होती है स्पेसिफिक ग्रेविटी तो वह पानी पर तैरती है, ये आपको याद रखना है। देखिए दोस्तों यह क्वेश्चन आपको कैसे करना है। जी प्लस एच का अर्थ है जी एच की पुत्री है, जेड माइनस एच का अर्थ है जेड जी एच की बहन है, जी इंटू एच का स्टार एच का अर्थ है जी एच का पति है। तो निम्न में से किसका अर्थ होगा, I H की पुत्री है। आपको क्या करना है, इस सबको एक एक से सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करना है, सबको आपको डिकोड करना होगा इसको, क्योंकि इसमें आपसे बता दिया गया है I dash जे, मतलब I dash जे क्या दिया गया है। देखिए आई इसको माइनस भी कह सकते हैं, माइनस का अर्थ है आई जे की बहन है, मतलब आई औरत है, ये तो पक्का हुआ है, ये ऑप्शन हो सकता है। और एक ये ऑप्शन हो सकता है आई जे की बहन है। और दूसरा देखिए J dash F, J dash F का मतलब देखिए ये स्टार दिया गया है, इसका मतलब है जी एच का पति है, मतलब जे पति है किसका, एच का, एच हो गई औरत। और एफ प्लस एच, प्लस का अर्थ है एफ एच की पुत्री है, एफ जो है एच की पुत्री है, एफ इधर होगी। तो इसमें क्या रिलेशन है बन के आ रहा है, किसका अर्थ होगा, I H की पुत्री है, तो I H की पुत्री इसमें रिलेशन नहीं है। इसी प्रकार आपको हर कर, हर ऑप्शन को करके देखेंगे एक एक से, जिससे भी आपको यह रिलेशन फुलफिल हो जाएगा, I H की पुत्री है वही इसका आंसर होगा। तो आप इसको अपने से करके देखिएगा, आपके लिए होमवर्क है, ज़रूर देखिएगा। इसी प्रकार से आपको सबको डिकोड करना है। जहाँ भी आई और जे में आई मेल आ गया तो वह ऑप्शन डायरेक्ट काउंटर हो जाएगा, वह नहीं होगा, क्योंकि I H की पुत्री है इसमें बोला गया है। तो सबसे पहले कंडीशन होनी चाहिए आई फीमेल ही होगी, फीमेल में कोई तीन ऑप्शन में फीमेल है, एक में मेल होगी, वह तो काउंटर वहीं से हो जाएगा। तो आपको इस प्रकार इसको कर, करना है। वोल्टेज we वाला कोई किसी परिपथ में धारा आई को बनाए रखता है, समय टी में स्रोत द्वारा परिपथ को भेजी गई ऊर्जा। इसमें एनर्जी का फॉर्मूला होता है V I T, voltage, current और समय, आपको याद रखना है। देखिए ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे हो जाएगा। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन ये भी आपको करके देख लेना है। अब देखिए ये भी एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, साइन थीटा बराबर पंद्रह बट्टे सत्रह है। मतलब आप जानते हैं, हिंदी वाले स्टूडेंट जानते होंगे, लाल बट्टे काका होता है।
लाल बट्टे कक्का, उसका यह उसी से होगा साइन कॉस टेन, और टेन का उल्टा होता है कॉट। तो आधार बट्टे लंब इसका वो होगा। पहले देख लीजिए साइन का मतलब क्या है, आपको दिया गया है इसमें पाकिस्तान, इंग्लिश में भी इसको पढ़ते हैं, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस आपको दिया गया है। परपेंडिकुलर आपको दी गई है पंद्रह, हाइपोटेनियस दी गई है सत्रह। अब आप पाइथागोरस का थ्योरम का फॉर्मूला जानते हैं, एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. यहाँ से आप निकाल सकते हैं इसका बेस, एच का स्क्वायर मतलब सत्रह का स्क्वायर हो जाएगा three eight nine is equal to P का स्क्वायर हो जाएगा टू दो सौ पच्चीस प्लस बी स्क्वायर। अब इसको इधर ले जाएंगे तो ये घटाएंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का अंडर रूट करेंगे तो ये हो जाएगा एट, मतलब बेस आ गया हमारे पास एट। तो आप सब जानते हैं कॉट होता है उल्टा, लाल बट्टे का का, तो आधार एट हो गया। और हमारे पास पाकिस्तान भूखा प्यासा जो मैंने आपको बताया था, हिंदुस्तान हरा भरा, ये पाइथागोरस का थ्योरम है। परपेंडिकुलर हमारा पंद्रह था, इससे आठ बट्टे पंद्रह आंसर हो जाएगा। ये उस समय भी मैंने गलत किया था। चार अंकों की एक संख्या है। देखिए ग्यारह का विभाजकता का नया नियम आपसे पूछा गया है। इसमें आपको यह सब मेंसुरेशन में ध्यान देना है, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मेंसुरेशन से आते हैं। यह आपको ग्यारह का विभाजकता का नियम है। गिरती हुई वस्तुओं से, ये तो दोस्तों सेफ्टी का, सेफ्टी और इंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन है। पैर के पंजे ही बचेंगे जूते पहनेंगे तो, यह भी मैंने आपको बताया हुआ है क्वेश्चन। अब देखिए मैं क्या दो वाक्य आपको दिए गए हैं, उसमें से बताना है कि कौन सा वक्तव्य है वो आवश्यक होगा आंसर देने के लिए। तो प्रश्न क्या है, स्टोर द्वारा शॉप पर प्रदान की जा रही छूट कितनी थी। अब पहला इसमें दिया गया है स्टोर तीन की खरीद पर एक साबुन मुफ्त दे रहा था, मतलब तीन खरीद रहे थे तो एक मुफ्त दे रहा था। उसके बाद छत्तीस के साबुन की खरीद पर दस की छूट दी जा रही, छत्तीस का खरीद रहे थे दस की छूट, मतलब छब्बीस में साबुन मिल रहा था। तो आप एक ही किसी भी ऑप्शन से आप इसका आंसर बता सकते हैं। एक की छूट मिल रही थी कितने पर, तीन पर, इससे भी आप बता सकते हैं कि कितनी आपको छूट मिल रही थी, या आप दोस्तों उससे भी बता सकते हैं कि दस की छूट मिल रही थी आपको छत्तीस का साबुन खरीदने में, इससे भी इसका आंसर आप बता सकते हैं। तो आप कोई भी एक, या तो एक हो आपके पास या दो हो, किसी से भी आप इसका आंसर दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, ये आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्वेश्चन है, बताया हुआ है। यह भी साइंस के क्वेश्चन बताए हुए हैं। देखिए मैथ का क्वेश्चन, एक श्रेणी दी गई है जिसमें एक पद छूटा है, श्रेणी को पूरा करने के लिए देना है। देखिए इसमें क्या है, एक, एक एक्स हुआ है, फिर दो एक्स हुआ है, तीन एक्स हुआ, चार एक्स हुआ, पाँच एक्स हो जाएगा। वही क्वेश्चन है। कोणीय माप में रेडियन का माप कितने के बराबर होता है? आप सब लोगों को बता दूं मैं, एक रेडियन बराबर होता है एक सौ अस्सी बट्टे पाई। तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो यह आएगा fifty seven point two seven.
पाई is equal to बाईस बट्टे सात रखने पर। अब देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। एक संख्या पचास से उतनी ही अधिक है जितनी चौरासी से कम है, वह संख्या क्या है? तो आप देखिए, कोई भी संख्या लेके कर सकते हैं आप, कोई भी संख्या है, एक्स संख्या पचास से कितनी अधिक है जितनी चौरासी से कम है, मतलब एक्स प्लस पचास बराबर चौरासी से कितनी कम है जितनी, ये दोनों बराबर ही होने वाले हैं। तो इससे भी आप इसका निकाल सकते हैं या ऑप्शन के द्वारा भी कर सकते हैं, लेकिन इस प्रकार क्वेश्चन ऐसे करेंगे तो हो जाएगा। देखिए एक्स और एक्स हो जाएगा टू एक्स, उधर ले जाएंगे तो इधर लाएंगे इसे टू एक्स और is equal to eighty four में से पचास आप माइनस करेंगे तो ये आएगा थर्टी फोर एक्स बराबर सत्रह। अब एक्स का मान सत्रह आ गया, या तो यहाँ सत्रह रख दीजिए, यहाँ आपको आंसर सेम मिलने वाला है क्योंकि दोनों बराबर में। पचास प्लस सत्रह करेंगे तो सिक्सटी सेवन, या आप ऑप्शन से भी जा सकते हैं। सिक्सटी सेवन पर डायरेक्ट ऑप्शन उठाएंगे, पहला ऑप्शन नहीं आएगा दूसरा आएगा, जिससे आंसर होगा हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन होते हैं। यह देखो बताया हुआ है इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्वेश्चन, आज एक लेक्चर लिया है उसमें मैंने ये सब आपको बताया हुआ है। एक यदि किसी मानक इंजीनियरिंग आरेख की आठ सौ इकतालीस गुणा ग्यारह आठ नौ, यह क्या होता है? ए जीरो सीट का लंबाई होती है। कच्ची पूड़ी किस राज्य का है? तो आंध्र प्रदेश का। कच्ची पूड़ी मतलब कच्ची पूड़ी कब होंगी? जब आंध्रा आंध्र, आप इसकी ट्रिक भी लगा सकते हैं कोई भी। देखिए इकाई अंक के क्वेश्चन आप ज़रूर याद कर लीजिए। सात का अगर आप इसमें इकाई अंक हमसे पूछा है, तीन है, छः है, और तो छः का कोई भी होगा तो उसका तो इकाई अंक छः ही रहने वाला है। तीन का देखिए, अगर तीन की पावर वन है तो क्या होगा? तीन की पावर वन है तो तीन रहेगा, तीन की पावर टू है तो नाइन रहने वाला है, थ्री की पावर थ्री है तो सेवन रहने वाला है, और थ्री की पावर फोर हो जाएगी तो क्या रहेगा? आप देख सकते हैं वन रहेगा। तो इसमें क्या है, वन बचेगी थ्री की पावर, तो थ्री इंटू सिक्स हो जाएगा, क्योंकि ये दो से काटेंगे तो पूरा कट जाएगा, एक और बचेगी इसमें। उसके बाद में सेवन की तो सिक्स की आप सब जानते हैं सिक्स ही रहने वाली है, तो इसकी बचेगी आपकी थ्री की वन इंटू सिक्स की तो सिक्स ही इकाई अंक रहने वाला है। अब सेवन का मतलब कि आपको थ्री सेवन की अगर आप सेवन की वन पावर करते हैं तो सेवन आता है, सेवन की टू पावर करते हैं तो नाइन आता है, और थ्री पावर करते हैं तो आपका थ्री आता है, और फोर पावर करते हैं तो वन आता है। अब इसमें बचेगी सेवन की कितनी power, four power, four power बचेगी तो सेवन की ये हो जाएगा आपका अंक निकालेंगे तो एक हो जाएगा इकाई का अंक, तो छः तीन अठारह का आठ, हाँ आठ ही इसका इकाई अंक आने वाला है। यह एक अच्छा ही अलग-अलग प्रकार से होता है, मैं ट्रिक के माध्यम से पढ़ा था। इसमें आपकी जो घात है इसमें डिवाइड देते हैं और आप कहाँ कहीं से भी पढ़ें उसको आप कर सकते हैं। अभी मैं एक वस्तु को बारह हज़ार में बेचा गया, पंद्रह परसेंट की छूट दी जाए तो दो परसेंट का लाभ होता है। तो आपको पूछा है वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, मतलब कि कोई वस्तु सौ रुपये की थी तो उसे पचासी में बेचा गया, लेकिन पचासी में भी हमारा इसमें दो परसेंट लाभ है, मतलब कि एक सौ दो का भी यह पचासी है, एक और पचासी बट्टे एक सौ दो बराबर एक हो जाएगा। और टोटल वस्तु कितने की थी, सौ की, तो इसका कर देंगे तो ये हो जाएगा दस हज़ार। देखिए मेथड अलग अलग हो सकता है, मैं रेशियो मेथड से ही ज़्यादा पढ़ा हूँ क्वेश्चन, इसलिए आप जो भी नहीं पढ़े हैं कंफ्यूज ना हो। आपको बस क्वेश्चन दिखाने का मेरा एक मोटिव है। मैं अपना पानी की निश्चित मात्रा का आयतन जीरो डिग्री सेल्सियस से चार डिग्री सेल्सियस के बीच होगा। तो देखिए पानी का वॉल्यूम का एक मैं आपको ट्रिक बता देना चाहता हूँ, आपके बड़े ही काम की ट्रिक है वह। जब भी आप निकालेंगे चार्ट बना लीजिए, वॉल्यूम में वी बना दीजिए, वी वॉल्यूम मतलब वी आयतन। तो जीरो से डिग्री देखिए पहले ये घट रहा है फिर बढ़ रहा है। तो इसमें पूछा है पानी की निश्चित मात्रा का आयतन जीरो डिग्री से सेल्सियस, और यहाँ होता है चार डिग्री सेल्सियस, आप सब जानते हैं। तो यहाँ से पहले घटेगा फिर बढ़ेगा, कम होता है, पहले कम होता है, आयतन जीरो से चार डिग्री तक कम होगा, उसके बाद बढ़ेगा। और अगर इसका अपोजिट आप, आपको करना है डेंसिटी का, तो डेंसिटी का चार्ट इसका अपोजिट बनता है, चार डिग्री पे मैक्सिमम रहती है। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे, बाकी के क्वेश्चन हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए पार्ट टू में दूसरा डिस्कस करेंगे। आप चाहते हैं मैं कंटिन्यू करूं इसको अच्छे से बोर्ड पर कराऊं तो उसके लिए कमेंट कीजिए। आज की वीडियो में बस इतना।